दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको एक ऐसे food franchise बिजनस के बारे में बताने वाला हूँ जिसके पैन इंडिया में 500 से ज़्यादा outlets है और अपने business को grow कर रहे हैं साथ ही आपको उस company की business strategies के बारे में बताने वाला हूँ दूसरा इनकी business strategies को जानकर आप अपना खुद का food business भी तेजी से grow कर सकते हैं अब दोस्तों आपको पूरी information दूँ उससे पहले एक छोटी सी request है अभी तक आपने मेरे चानल को subscribe नहीं की तो please subscribe कर लीजे ताकि जब भी मैं कोई नए video upload करूँ उसका notification आपको सबसे पहले मिल जाए हे दोस्तों मेरे नाम रेजनीकान शर्मा और आप दिख रहे हैं कमाओ और कमांदो YouTube चानल दोस्तों जिस business model के बारे में आज मैं आपको बताने वाला हूँ वो बड़े-बड़े शहरों के साथ साथ छोटे-छोटे गाओं में भी खूब चलेगा और ये बात आप सभी जानते होंगे कि food business एक ऐसा business है जो कभी भी ठंडा नहीं पड़ेगा और अगर आप इसमें मेहनत करते हैं तो आप एक महीने में एक लाग रुपया या उससे भी जादा आसानी से कमा सकते हैं और आज इस वीडियो में हम एक ऐसी company के बारे में बात करने वाले हैं जिसकी शुरुआत तो एक छोटे से level पे हुई थी पर आज पैन इंडिया लेवल पे वो company ना सिर्फ लोगों को आउटलेट प्रोवाइड कर रही है बलकि अपनी जबरदस business strategies से बाकी के food business करने वाले लोगों को भी inspire कर रही है दोस्तर उस company का नाम है हटके वड़ापाओ जिसकी शुरुआत आज से लगबग 8 साल पहले CA अधितिमालपानी ने एक छोटे से store से की थी और आज के डाय में इनके 1500 से यादा stores है तो दोस्तर अगर को इनकी फ्रेंचाइसी लेना पसंद कर रहे है और दोस्तर अगर को इनकी फ्रेंचाइसी लेता है तो उससे क्या-क्या benefits मिलेंगे चलिए ये जान लेते हैं सबसे पहला brand identification अगर मैं आपसे पूछू KFC नाम सुनने के बाद में आपके दिमाग में क्या आता है तो आप में से जाहत है लोग का जवाब होगा chicken wings राइट वैसी अगर मैं McDonald या Burger King बोलूँ तो आपके दिमाग में उनके delicious burger आएंगे इसके लावा अगर मैं Colgate या Pepsolone का नाम लूँगा तो आपके दिमाग में सबसे पहली चीज आएगी toothpaste लेकिन क्या कभी आपने एक चीज नोटीस की है कि ये सभी brands अपने एक ही प्रोड़क की तो उसी तरीके से हटके वड़ापाओ का नाम भी है किसी भी brand की पहचान के लिए सिफ एक ही product चाहिए होता है और वो है इनका unique वड़ापाओ जो की Mumbai का famous fast food भी है हटके वड़ापाओ का भी एक ही vision है अगर किसी को भी Mumbai का वड़ापाओ खाना है तो उसे हटके से provide करवाए जाएंगे दूसरा keeping invitation product and become everyone's competitor देकि बहुत से लोग अपनी store पर वो product रखते ही नहीं है जिसे देखकर लोग attract हो सके और वो street food vendor को भी competition दे सके पर हटके वड़ापाओ ने इस बात का खास खयाल रखा है और इस चीज को अपनी strategy में include किया है इनके वड़ापाओ 15 10 सुपे से शुरू होता है और normal चाय के अलावा ये लोग अलगलग flavors जैसे अद्रक चाय मसाला चाय इलाची चाय वगरा वगरा के सासर जैगरी चाय भी देते हैं जो कि आजकल market में खूब चल रही है तीसरा pocket friendly rate अब देखी दोस्तों हम सब को पता है कि इंडिया में लोगो को कम price में best product चाहिए जायते Indians middle class category से belong करते हैं और try करते हैं कि कम से कम price में अच्छी चीज मिल जाए और इसी बात को ध्यान में रखते हुए हटके वड़ापाओं ने अपने menu को pocket friendly रखा है जिसकी वैसे इनके stores छोटे छोटे गाओं में भी खूब चलते हैं चलिए दोस्तों अब मैं आपको इनका menu भी दिखा देता हूँ यहां पर आप देख सकते हैं कि अलग-अलग वड़ापाओ सिर्फ 15 रुपे से शुरू होते हैं और पीजा का starting price है 109 रुपे और burger सिर्फ 45 रुपे से शुरू होता है और मुझे जो सबसे best लगा वो है इनका combo जो किसी विक्सो 9 रुपे का है उसमें burger, fries और mocktail का combo मिलता है और ये वज़े भी हो सकती है इतने कम टाइम में इनका business तेजी से grow होने के बीछे तो अगर कोई भी अपना food business शुरू करता है तो उसे भी ये चीज ध्यान में रखनी चीए कि product tasty और hygienic होने के साथ साथ उनका price भी pocket friendly होना चाहिए चौथा no chef और cook dependency देखिए कोई भी food company अलग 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 जगों पे अपने store को तभी smoothly run कर सकती है जब सब जगह का taste same हो जिससे उनकी bound to mount marketing हो जाती है जैसे आपको Magdi के burger का taste सब जगह पे same ही मिलेगा और कुछ आपको हटके वड़ा पाओ के food products में भी मिलेगा क्योंकि जो भी food material इनके store पे होते हैं उनके सारे raw metal company supply करती है साथ ही आपको training भी provide करती है इसके लाब company छोटी छोटी चोटी चीज़े भी अपने store को provide करती है जैसे कि wrapping paper, pizza box, sauces वगरा वगरा जिससे उनके हर store पर customers को same चीज होने की जरुवत नहीं पड़ेगी और दोस्तो same taste and quality की वज़े से हटके वड़ा पाओ हो आज के time में 4 की rating मिली हुई है तो दोस्तो आप भी अपने food business में इसी प्रिकार की strategies use कर सकते हैं पाचवा, zero franchise, zero royalty, दोस्तो market में आपको बहुत ही कम companies ऐसी मिलेगी जो zero franchise, zero royalty के formula पर का से बड़ा reason है कि जो कोई भी food business करना चाहता है उसके लिए हटके वड़ा पाओ best option बन जाता है, तो दोस्तो ये तो कुछ ऐसी strategies और benefit थे जो इनकी franchise लेना चाहते हैं उन्हें मिलेंगे और जो लोग food business करना चाहते हैं वो इनसे सीख सकते हैं, अब जो लोग इनकी franchise लेना चा अब अगर बात करें investment की तो इसमें आपको 2,000,000 रुपे से लेके 3,000,000 रुपे का investment आएगा जो कि आपके store setup और product में लगने वाला है, company आपसे किसी प्रकार की कोई भी franchise या फिर royalty fee charge नहीं करने वाली, अब ये 2,000,000 रुपे आपके कहां invest होंगे वो आप वीडियो को pause करके चार्ट में देख सकते हैं, और दोस्तो रही बात requirement की, तो आपको 200 से लेके 500 square foot की shop लेनी होगी, जो की एक ऐसे location पे होनी चीए, जहाँ पे publica footfall जादा हो, जिससे आपको जाद सादा customers मिल पाएं, तो दोस्तो ये थी हटके वड़ा पाव franchise की सारी details, इसके लावा अगर इसी वीडियो के description में दे दिया है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like कीजे, इस वीडियो को अपने सभी friends, family member और जान पेचनलों के साथ share कीजे, साथ ही साथ मैं चैनल को subscribe नहीं के तो please subscribe कर लिजे, ताकि जब भी मैं कोई नया वड़ इपलोड करू, उसका notification आपको सबसे पहले मिल जाए, तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में फिर नहीं कमाने के तरीकों के साथ,